हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल और आप सभी कैसे हैं उमीद करती हूँ आप सभी मज़े में होंगे और स्वस्थ होंगे फ्रेंड्स आप देख रहे हैं मेरे डमकेन में देखिए यह जो मदर प्लांट है इसने एक बेबी प्लांट दिया है और इसको मैंने बहुत पहले छोटे में ही अलग नहीं किया यह अब काफी बड़ा हो चुका है और अब मैं इसे अलग गंबले में लगाऊंगी तो मैंने सोचा कि इसका वीडियो भी बना लेती हूँ इसको अलग गंबले में शिफ्ट करने का ताकि किसी और के पास भी ऐसा ही बेबी प्लांट अगर आया है उनके प्लांट के अंदर तो वो उसे कैसे अलग करें वो देख सकें तो आज का वीडियो मेरा इसी के उपर है तो यह देखिए जो इसका बेबी प्लांट है इसने भी काफी बड़े बड़े लीफ्स जो है वो कर दिये हैं अब इसको अलग करने के लिए हमें क्या करना है मैंने मिट्टी भी इसकी तियार कर लिए पहले से ही फ्रेंट्स तो आ तो इस खुर्पी को ही मैं गमले के जो यह किनारे हैं सारे राउंड में इसमें लंबाई में गुसा के भी इसको निकालूँगे आप यह देखिए थोड़ा सा आपको दिख रहा होगा कि या तो यह इसका बेबी प्लांट और आ रहा है यहां से या फिर इसकी रूट्स बा इसकी रूट्स हैं और काफी जादा बड़ी हो चुकी है इसकी रूट्स भी जो इसका बेबी प्लांट है तो यह देखिए इसको हम अलग कर लेंगे मिट्टी को हलके हाथ से आप चाहे तो लूज कर सकते हैं अगर लूज हो रही है मिट्टी यह देखिए जो मदर कर लिये और आपको क्लिर दिख रहा है कि यह मदर प्लांट से बेबी प्लांट किस नौट से पॉइंटस से जुड़ा हुआ है तो देखिए इसकी रूट्स है सारी जो बेबी प्लांट है और उस साइडी मेरे डम…? के जो है पड़े पर आप देख पा रहे हैं यहां से भी जुड़ा हुआ था और यह उपर वाला हिस्सा है इससे भी जुड़ा हुआ था तो यह दोनों हमने बहुत ही अच्छे से कट कर लिये हैं और इस प्लांट को कोई खत्रा नहीं है फ्रेंट्स आप यह मत सोचिए कि आपने अलग किया है तो कुछ खत्रा है यह देखे जैसे इसमें यहां से ग्रोथ हुई थी उपर भी कई सारे नोट पॉइंट बने और वहां से आप चाहें तो और भी प्लांट्स ब लगांगे और जो यह मदर प्लांट है इसको मैंने 12 इंची के गंबले में था पहले ही और इसको अब मैंने 14 इंची के गंबले में शिफ्ट कर दिया है इसको थोड़ा सा और बड़ा गंबला दिया है ताकि और अच्छे से बढ़ सके तो आप भी इस तरीके से कर सकते हैं और जो इसकी मिट्टी मैंने तयार करी थी friends, उसमें मैंने मिलाया है, रेथ है, मिट्टी है, खाद है, नीम की खली है, और आप बाइट बाइट देख रहे हैं, तो ये मैंने परलाइट और वर्मी क्लोराइट पीस में mix किया है, तो आप भी इस तरीके से मिट्टी तयार कर ल तो इस तरीके से आप भी मिट्टी बना के रखें, और friends, मैं तो जब ऐसे वाले काम होते हैं, तो उसके लिए क्या करती हूँ, कि 3-4 प्लांट्स की जब ऐसी कोई shifting हो, या कुछ रिपॉट करना हो, तो एक साथ काफी सारी मिट्टी बना लेती हो, तो आप भी इस तरीके से कर सकते हैं, उससे आपका टाइम भी सेव होता है, तो इस देखें, सारी मिट्टी मैंने इसमें भर दी है, और इसको हलके हाफ से आप प्रेस भी कर दीजे, ताकि अपनी जगह पे सेट हो सके, इदर उदर लुड़के नहीं, क्योंकि मिट्टी अभी डाली है, तो थोड़ी करा दी है, इसके पत्तों पे, ताकि इसके पत्ते भी फ्रेश महसूस करें, और उसके बाद इसको इतना पानी दे दिया है, ताकि इसकी मिट्टी जो है, नीचे तक गीली हो जाए, तो जब भी कभी आप ऐसा लगाए, तो पानी अच्छे से दे दे, बाकी डमकेन जो है, व अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया, तो प्लीज कर लीजीगा, मिलते हैं नए वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ, सब तक के लिए बाई